आज हमारे पास है OnePlus 11 5G स्मार्टफोन आज इस वीडियो में हम लोग इसकी कैमरा को टेस्ट करेंगे स्लो मोशन शॉट्स भी देखेंगे, मैक्रो फोटोगराफी भी देखेंगे और भी काफी सारे फीचर्स जो की कैमरा के हैं सारा कुछ टेस्ट करेंगे, इस वीडियो के अंदर में चलिए कर लेते हैं, वीडियो को शुरू अब ज़े काफी जादा सही लग रही है, देख सकते हैं, और कलर्स वगेर भी काफी तोड़ा पंची टाइप से आते हैं, यहां पर आप एक फोटो देख सकते हैं, वाइड एंगल में मैंने क्लिक किया है, तो यह फोटो आप लोगो कैसे लगी नीचे कॉमें स्क्रीन में आप लोगों को दिखा सकते हैं, तो यहां पर पोट्रेज के जो एजेज वगेर हैं, वो काफी हार सही लग रहे हैं, और काफी अच्छे से क्लिक हुए हैं, यहां पर वीडियो के अंदर भी आप लोगों को बुके एफेक्ट देखने को मिल जाता है, मतलब डेप्थ में आ तो यहां पर मैं एक सेंपल वीडियो शूट कर लेता हूं, और इसे आप लोगों को स्क्रीन पर दिखा भी दूँगा, तो यहां पर मैंने एक छोटी सी क्लिप शूट कर लिए और देख सकते हैं, इसके जो बलर वगएर आया है, वो काफी कमाल का आया है, और हैर के पास भ जो है, फेस पर थोड़ा सा लाइटिंग जादा आ रही है, बैक कैमरे के मुकाबले में, तो बैक कैमरा इसका यहार काफी जबरदस्त है, यह एक स्लो मोशन शॉट के सैंपल है, देख सकते हैं, जो काफी ज़ादा स्लो मोशन में हो गया है, लेकिन स्लो मोशन शूट करते स में लाइटिंग काफी अच्छी होनी चाहिए, चलिए अब आप लोग को सिंपल वीडियो भी दिखा देता हूँ, तो यह मैंने सैंपल वीडियो शूट किया है, 4K में, तो इसकी क्वालिटी भी आप लोग देख सकते हैं, काफी कमाल की है, और काफी अमेजिंग कलर्स अब्जेक्ट के नजदीक में लोग होगे, तो वो अटोमेटिकली मैक्रो मूट पर शिफ्ट हो जाएगा, देख सकते हैं स्क्रीन पर, और नॉर्मली आपकी फोटो जो है, वो क्लिक हो जाएगा, इससे मैक्रो फोटोगराफी भी काफी अमेजिंग आती है, तो आप लोग से मैक्रो फोटोगराफी भी कर सकते हो, यह थी वीडियो आप लोगों के लिए 1 प्लस 11 5G स्मार्टफोन के डेप्थ कैमरा रिव्यू दिया है, आई होब कि वीडियो और यह सैंपल से आपके सारे डाउट्स किलियर हो चुके होगे, अगर फिर भी कोई सुझा हो है, या फ तक के लिए टेक किया और बाई बाई और अभी तक किया सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना